आज हम क्रिस्टी ब्राउन द्वारा लिखा गया है, उसके कोशन अंसर करने जा रही है जो क्रिस्टी की मदर थी, उनको कैसे परचला कि उसके जो बेटा है, वो हैंडिकाप है, फिजिकली हैंडिकाप्ट है इस आंसर है, वन क्रिस्टी बास फोर मन्स ओल, इस मदर अब्जर अब्जर थी, उसके जो मदर थी, उसने देखा दहां से, कि उसका जो सीर है, वो स्पोर्ट नहीं कर रहा है His hand had a habit of falling backwardness, और उसका मिशा पिशेक तरफ जुका रहता है, जब भी वो उसको दूद पिलाने की कोशिश करती थी ऐसी grew older, और जैसे से वो और थोड़ा बढ़ा हुआ, His hands were clanged tightly and twisted unnecessarily और जो उसके हाथ थे, जो मुख्या थे वो विशा बंद रहती थी और पिशेक दरफ मूड़ी रहती थी और उसके महा बहुत कोशिश गण थी कि उसके मुख्यों को पोले और उसके हाथ सिदे करें और वो ऐसा कर नहीं आती थी He could not even hold the nipple of the bottle because he could not freely open or close his mouth. Even कि जो उसका मूँ था वो जो निपल की बॉटल की उसको पूरी तरह से hold की कर पाता, पकड़ नहीं पाता था उसका मूँ कि जबडे ना तो उस चित्रा से खुल पाते थे और ना इस चित्रा से बंद हो पाते थे At six months he could not only sit by resting his back on the mountains of the pillow. जब वो शे महीन हो आ तो उन्होंने नोटिस किया कि वो बैठ भी नहीं सकता है उसको बिठाने के लिए पूरी बिल्लो की पूरी लेन लगा दी जाती थे उसके आसपास फिर उसको बिठाया जाता. All these signs alert his mother so he consulted doctors. जे जो सारे signs थे जे सारी जो उसने ध्यान से अपने बच्चे को बच्चे को उसको पाचला कि फूरी इस मेरे बिठे में problem है so फिर उसमें दॉक्त को इसको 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 ठाए बाश। were so very sure of themselves that mother's faith in me seemed almost in persistence. अब doctors ने तो पूरा बोल दिया जब उसकी माँ अपने परचे को डॉक्टर को भी तक्रका ले गई तो doctors ने बोल दिया कि mentally or physically तोनों ही retarded है, मतल भी defect है इसमे, but that mother's faith in me seemed almost in persistence. जो मेरा माँ का मेरे दीज में faith था, मेरे ब्रोसा था, वो rudeness दिखा था, impersistence हो था, कि उसमें rudeness दिखाई, कि जो doctors उसको बोल रहे थे, but उसने वो बात नहीं मानी, इसका यह पाट है, but did Christy's mother think about him, Christy's mother, जो Christ सा, उसके बारे में क्या सोचती थी, Christy's mother thought that he was not mentally defective as well as doctors told him, as the doctors told him, Christy's mother सोचती थी, कि उसके इसके बच्चा mentally retardant नहीं है, mentally उसमें कोई भी defective नहीं है, जैसे फिजिकली ही defective, जैसे कि doctors उसको बोल रहे थे, he believed that it was his body which was shattered, not his mind, वो पुरा ध्यान believe करती थी, कि जैसे जो उसकी body है, वो ही defective है, उसमें ही कोई problem है, बट उसका जो mind है, वो बिल्कुर से ही है, वीपाटा इसका, why is her faith in him described as impersistence, जो उसका भरोसा था उसका अपने बच्चे के ओपर, उसको जहां पे impersistence क्यों बोल गया, rudeness क्यों बताया गया है, जहां पे, हर faith in him is described as impersistence, because she refused to accept the expert opinion of the doctors and specialist that he was affected, उसकी जो परोसा था अपने बच्चे के बीच में, कि वो mentally retarded नहीं है, वो physically he retarded है, जिजो उसकी रूमलेस थी, क्यों डॉक्तर से ने उसको opinion दी थी, उसको नहीं माना, इसको जहां पे impersistence बोला गया है, she treated him in the same place as in normal time, वो अपने बच्चे के साथ ऐसे ही पेशाती थी, जैसे कि वो अपने बखी बच्चों के साथ पेशाती थी, she believed that it was his body which was shattered not his mind, वो जानती थी, जह उसकी body ही है, वो जो physically handicapped नांकि उसका दिमाग, question no.3 है, in spite of all that doctors and specialists told her, Christy's mother would not agree that he was imbside, what does this reveal about her as a person, अब doctors ने और specialists ने उसको बोला कि तुम्हारा बच्चा क्या है, defective, handicapped, कि वो बोला कि तुम्हारा बच्चा handicapped है बट उसने वो बात नहीं मानी, as a person के हमें क्या दर्शाता है, यह as a person उसकी माँ कैसी थी, इसका अंसर है, that she was a positive person, जह हमें जह दर्शाता है कि जो वो उसकी माँ ते वो एक positive person थी, positive की तरफ सोचती थी, negative की तरफ नहीं सोचती थी, positive attitude made her believe that her son could not be completely crippled, जह उसका positive attitude ही था, जिससे कि उसने believe कि मेरा बच्चा पूरी दरां से handicapped नहीं है, she loved him and believed in him, वो उसे पूरा प्यार करती ही और उसके बरोसा करती थी, to her it was his body which was shattered not his mind, उसके लिए उसकी body physically handicapped थी ना कि उसका दिमाग, question number 4 है, What did Christy's mother hope to achieve by showing him pictures and animals or flowers? Now Christy's mother, क्या चीव करना चाती थी, क्या उसके दर भरोसा था, जब वो अपने बच्चे को कभी pictures दिखाती थी, कभी animals की, कभी flowers थी, तो क्या चीव करना चाती थी इस चीज़ से वो, answer है, Christy's mother wanted to prove that her son was not an idiot, but normal like other children, वो जे प्रूफ करना चाती थी, वो जे प्रूफ करना चाती थी, इसका बच्चा जो है, वो mentally reactive नहीं है, mentally retarded नहीं है, वो नार्वल बच्चों की तरह ही सोई सब रहा है, she sat out to prove this, वो इस चीज़ को प्रूफ करना चाती थी, by showing her son pictures of animals and flowers, she wanted that he could speak and understand things by this, वो जब अपने बच्चे को जे चीज़ सब चीज़ दिखाती थी, वो जे प्रूफ करना चाती थी, वो जे प्रूफ करना चाती थी, वो जे चाहती थी, कि उसका बच्चा बोल ले और अंडर्स्टैंड गरे बाती चीज़ों को, कोशन अपर फाइफ है, वो जो उसके रिष्ट्धाते थी, वो जो उसके रिष्ट्धाते थी, उसकी मां को क्या बोलते थे, क्रिस्टी के बारे में? वो जे लखी फार्दी राइटर देड़ इस पेरेंट्स दिनाट हीड देड़ राइज, इस तरह से राइटर के लिएने किस तरह से फाइदे मनद वा कि उसके पेरेंट्स ने अपने रेलिटीज की बात भी मनगें आपसर है the relatives and friends contented that Christy was an idiot अब जो उनकी friends और और रिप्रोसा दिल आने को बोस्चीश करते थे कि क्रिस्टी एक idiot है, एक defective person है she should not be taken kindly and sympathetically but not seriously वो कहते थे इस पे दिया दिखाने की जूरत है ना कि आप इसको बाकी बच्चों की तरहां फरीड करो इस पे दिया दिखाओ कि उटीजे mentally retarded इंसान है they told क्रिस्टी's parents not to look to be as they would other children वो कहते थे इसकी ऐसे देखाल नहीं करो जैसे कि आप बच्चे बाकी बच्चों की करते हो this would only break their heart in the end but यह सब चीजें क्रिस्टी के अंदर जो determination थी और उसके मां के अंदर जो साफ-confidence था उससे जे सब चीजें गलत साभीत हुई the writer was lucky dad his parents held out against a lot of them Christy's mother even sought out to prove this even that Christy's mother जो थी उसने पूरा इस चीज को प्रूफ करके दिखाया she showed him pictures of animals and flowers, told him stories, helped him to ride and gave him a lot of love she did not give up her struggle, ultimately she was successful she did not give up her struggle, ultimately she was successful question number six, Christy's mother believed he was not an idiot this is the correct option, Christy's mother believed he was not defective we have to correct him first, he was her son, because he was his child second, it was her duty as a mother to defend him it was her duty as a mother to defend him, it was her duty as a mother to defend him third, she loved him and believed him this is the correct answer, this is the correct answer question number seven, Christy's feel that not many mothers would have treated him the way his mother did how would Christy's have been treated in another household? Christy believed that Christy believed that not many mothers would have treated him the way his mother did they would have treated him kindly and sympathetically but not seriously they would have not struggled to the extent that Christy's mother struggled to mold him many mothers would have treated him as a poor one in the back room who are never spoken of when there was visitors present in the household with other children, they are not a human being they are not a human being, they are not a human being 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 question number eight that was a momentous decision what decision his mother took about bringing him up? why did Christy consider the decision a momentous one? she said that Christy's mother decided to regard him on the same plane Christy's mother decided to regard him as the others she thought that it was his body which was crippled not his mind therefore he decided to raise him like a normal time he thought that his body is weak but mentally weak so he decided that he will bring up and grow and grow as he is with his children के साथ के साथ पेश आती है Christie's consider his mother decision a momentous one because it meant that his mother was always to be with her his side to fight all the battles that were to be come in his way and to inspire him with new strength Christie says that his mother decision momentous क्योंकि इस decision की वजया से उसकी मान जो थी हमेशा उसकी साइड रहती थी और जो भी obstacles जो भी लड़ाई है उसके रास्ते में आती थी in his way तो वो उसको inspire करती थी एक new energy उसके अंदर लाती थी और उसको करती थी कि उम्हें इससे लड़ना है और इससे overcome होना है इससे बहार आना है eventually the decision proved to be a significant one in Christy's life उसका decision था एक significant role उसने उसकी life में प्रूफ किया question number 9 है despite being surrounded by a lovely family what was Christy's feelings as he lay on his back in the kitchen or in the garden even कि उसकी इतनी इची family थी और इतनी बड़ी family थी जैसे कि आपको starting में बढ़ाएगे 22 members थी उसकी family के जो बच्चे और उसके मम्मी बापा मिला के 24 members की family थी इतनी बड़ी family के बाब्यूदी जब वो किशन में लेटा होता था जब बाड़न में लेटा होता था तो अपने आपको केला क्यों महसूस करता था इसका answer है Christy's felt himself lonely and imprisoned in the world of his own बाफिए जब वो में जाकरा हो उसको लगता था वो अपने आपको केला यहां केला महसूस करता था और उसको लगता कि मैं अपनी ही जो दुनिया है उसमें जैसे जपरा हूँ एन परीजल में डाग देना कि कुणार कम्मुनिकेट भी ददा था, वो किसी साथ पमुनिकेट नहीं कर सकता था, बात चीछ नहीं कर सकता था, उसको ऐसे लगता था कि मेरी पहचान के और मेरे बखी भाई बेनों के पहचान में, जैसे एक कोई गलास की दिवार खडी कर दी गई है, वो उस दिवार को तोड़ देना चाहता था और भाग के उन बच्चों के साथ खेलना चाहता था बाकी देन भाईों के साथ बट वो ऐसा करने ही पाता था इसलिए वो अपने आपको कहला महसूस करता था गोशन नमगर 10 है वाई इस फादर वाज बीजी प्रिक लें उसके जो पापा थे वो इंटे बनाने का काम करते थे इस मदर बास पेचेडली पूलिंग गउं दी वाल बिक वाल वाजी मदर पूलिंग गउं उसके पापा हमेशा बीजी रहते थे इंटे बनाने के काम में और क्या करती थी एक वाल थी जिसको एक एक इंट करके वो हटा रही थी यहां पे कुंसी दिवार के बारे में कुंसी वाल के बारे में बात की गई रही है वो उस पर्दा उसके दिमाग में पड़ थी वो उसको आइसा हिसा करके हटा देना चाहती थी और बाकी बच्चों के बीच में वो उसको मिक्स करना चाहती थी जिस से की पूससरों के बारी'S नएक बांट खिर्प्र मॉय कोThis रह प्रिश्टर क्रिश्ट्भी सेफ्टय। कि जो रोडे उसकी अप्सक्राइब रोडे जो उसके रास्ते में आ रहे हैं उनको वो हटाने की कोशिश करती रहती थी कोशन नमर 11 है दे नो स्कोक अफ एन इंस्टिशूशन यह लाइन है लेसं से ली गई इसका यह पाथ है इसका बीपाथ है इसका बीपाथ है वह कुं स्टिशूशन की बात कर रहे थे थे आप इसका इसका सही है अब जैसे पहतीना की पर सखेयर्ण पर से थे तो च्रीच मढर की सारे पर कैसा यह सानो्च आंसर है, Christy's mother fiercely rejected their suggestion, वो बड़े गुस्से से उसके जो suggestions देते थे, उनको वो reject कर देती थी, she told them that Christy was not an idiot, वो हमेचा उनको बोलते रहते, Christy idiot नहीं है, वो mentally retarded नहीं है, वो उसकी जिसर बोड़ी है, जो mentally, जो physically, वो retarded है, वो mentally वो ऐसा नहीं है, उसका दिमार विल्कुल सही है, Question number 12 है, Christy's mother and father and siblings are his forming the letter A, as tick the correct option, Christy's mother और उसके पापा, siblings होगे, जो उसके बादे थाई रहें थे, जो हो, बोलते हैं, siblings, जब वो letter A बना रहा होता था, वो उसको देख रहे होते हैं, अब इस में से कौन सा option ठीक है, हुने उसको ठीक करना है, A option है, A sign of intelligence, कि वो उसकी intelligence को show करता था, जब वो letter A लिख रहा था, A sign of intelligence, कि वो उसकी intelligence को show करता था, जो उसके लेटर A बनाया था, Question number 12 है, Why was Christie surprised to see himself holding a chalk stick between his toes, जब Christie कापने ही आपको देखता है, कि उसने chalk stick को अपनी toes के बीच में पकड़ा है, तो कितना surprise हो जाता है, इसके बारे में हमें लिखना हो, Christie was surprised to see himself holding a chalk stick between his toes, because he could not believe his eyes, how he was able to grip the piece of the chalk between his toes, Christie बहुत है जब देखता है, कि उसने जो chalk, piece of chalk जो था, अपने toes के बीच में पकड़ लिए है, तो वो अपनी आँकों पे पिछुआ से नहीं कर बाता है, He hardly knew how it got there, वो समझे निपाया जब कैसे हो गया, He was also not knowing what to do with it next, अबुजी जानता में था, वो प्याग करेगा, It was really unbelievable achievement for him, ये उसके लिए खुद ही unbelievable achievement था, Question number 13, Why was everyone tense in the room when they saw Christy's attempting to write? सारे लोग क्यों tense थे जब उनने Christy को देखा था अंदर से कि वो और लिखने की कोशिच कर रहा है, Answer is, Holding a piece of chalk between his toes and attempting to write surprised everyone in the room, जब उसने chalk लिया अपने पाऊ में और लिखने लगा, सारे लोग जो अंदर से देख रहे थे वो बड़े हरान हुए, They were excited and tense simply because everyone now wanted to see the overcome of the Christy's struggle, और वो excited इसलिए और tense इसलिए थे, वो जानना चाते थे कि जो Christy है वो अपनी जो struggle कर रहा है, उससे वो कैसे overcome होगा और क्या वो अचीव कर पाएगा है या नहीं? Question no.15 है, What do you think finally helped Christy's achieve the impossible? क्या चीज को help करती है उसको जो उसके लिए impossible था उसको पाने के लिए अचीव करने के लिए क्या कीज थी जो उसको help कर दिया और वो उस चीज को पा लेता है, answer is Christy's achievement the impossible simple because he was given the chance by his mother to express himself, वो लास्ट में जो impossible थी उसको पा लेता है, उसको चीव कर लेता है, जैसा कैसे possible हुआ? विकासी वास give the chance की, जो chance था उसकी माने उसको दिया उसको stress करनेगा और उसकी help नहीं करती, तो वो कभी भी इस चीज को अपने अंदर डाल नहीं सकता है, कभी भी इस impossible चीज को possible नहीं करती है, His mother did not give up hope but struggle for him, जो उसकी माँ थी उसके अंदर जो अमीद थी उसको कभी भी नहीं शोड़ा और हमेशा स्ट्रगल करती लहीं उसके लिए, कि ये एक ना एक दिन उस चीज को पाही लेगा, She gave him all important help that molded him right away, अब उसने पूरी मेहनत की उसको एक अच्छे सांचे में डालने की, उसको मोल्ड करने की वो एक अच्छे रास्ते पे चल पड़े, Christy's own desire to communicate and play with the rest also helped him in achieving the impossible, Christy's desire to communicate with other people and play with other people, all these things helped him in achieving the impossible possible. This lesson is the letter A question and answers. If you have any problem, please comment, I will try to reply. I will try to make a video of this lesson, if you have any problem, please check it out. There are many videos about class 12 and class 10, if you have any brother or brother, please check it out. Please check the description, I have many links. If you have any problem in any other chapter, please comment, I will try to make a video of this lesson. Thank you and have a nice day. Thank you. Thank you. Thank you. I have a great day. There you are. Thank you. And now, how are you doing? I have a great day. I have a great day. I have a great day. झाल झाल